भारत एक ऐसा देश है जहां आज के तकनीकी युग में भी लोगों द्वारा कई अन्धविश्वास माने जाते हैं जो आपको हैरान कर देंगे। हम भारतीय खुद को कई बार अंधविश्वासों और तकनीकी युग के बीच खड़े पाते हैं। इन अंधविश्वासों पर सवाल उठाना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी बनता जा रहा है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे आठ ऐसे अंधविश्वासों के बारे में जिन पे आज भी इंडिया में लोग आंख बंद कर कर विश्वास रखते हैं, पर उसके पीछे का लॉजिक या कारण कोई भी जानना नहीं चाहता। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। रात के समय पीपल के पेड़ के पास नहीं जाना। जैन वैन हेलमोंट ने सेवनटीन सेंचुरी में खोजा था कि प्लांट्स सूरज की रोशनी लेकर बढ़ते हैं। उससे पहले लोगों को ये तक नहीं पता था कि सूरज की रोशनी और कार्बन डाइऑक्साइड का प्लांट के साथ रिलेशन क्या होता है। लेकिन हमारे पूर्वजों को फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के बारे में पता था, जिससे उन्होंने लोगों को रात के समय पेड़ों के नज़दीक सोने के लिए मना किया। लेकिन लोगों ने पीपल के पेड़ के साथ ये तथ्य ही जोड़ दिया कि पीपल के पेड़ पर भूत रहते हैं, इसलिए इस पेड़ के पास रात के समय नहीं जाना चाहिए। नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ सर करके नहीं सोना। हमारे पूर्वज जानते थे कि इंसान और पृथ्वी की मैग्नेटिक रेज में क्या रिलेशन है। इस वजह से उन्होंने रूल बनाया कि हमें साउथ डायरेक्शन की तरफ सर करके सोना चाहिए, क्योंकि नॉर्थ की तरफ सर करके सोने से हमें ब्लड प्रेशर यानी बीपी जैसी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन धीरे-धीरे लोगों ने इस वजह के पीछे ये अन्धविश्वास जोड़ दिया कि नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ सर करके सोने से मरने का खतरा बढ़ जाता है। घर से बाहर निकलने से पहले चीनी और दही खाना। इंडिया का पर्यावरण या एटमॉस्फेयर गर्मी वाला है। इस पर्यावरण में दही आप पर एक शीतल प्रभाव छोड़ती है और इसमें थोड़ी मात्रा में अगर आप चीनी मिला दें तो दही एक तरह से ग्लूकोज बन जाता है, जो इंसान के शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। लेकिन भारतीयों ने मीठी दही को अच्छी किस्मत का प्रतीक ही मान लिया है। सांप को मारने के बाद सर कुचलना। कहा जाता है सांप को मारने वाले की फ़ोटो उसकी आंखों में छप जाती है, जबकि इस अन्धविश्वास के पीछे लॉजिक ये है कि सांप के मरने के बाद भी उसका जहर लोगों को मार सकता है, इसलिए उसके सर को कुचलकर दबा दिया जाता है। SURYA GRAHAN के दौरान घर के बाहर पैर नहीं रखना। अपनी आंखों से SURYA GRAHAN को देखने से आंखों की रोशनी खत्म होने का डर रहता है। हमारे पूर्वजों ने शायद इसी वजह से SURYA GRAHAN को नुकसानदायक समझा और फिर SURYA GRAHAN के समय लोगों को घर से ना बाहर निकलने का नियम बनाया। पर पीढ़ी दर पीढ़ी ये अन्धविश्वास चलता गया और आज भी इंडियंस इस अन्धविश्वास को मानते हैं।
PREGNANT LADIES के बाहर जाने पर पाबंदी। ये माना जाता है कि PREGNANT LADIES को ज़्यादा बाहर नहीं जाना चाहिए, नहीं तो बुरी आत्मा का साया माँ और होने वाले बच्चे पर पड़ सकता है। ऐसा करने के पीछे लॉजिक था कि पहले के वक्त में आने जाने के साधन की कमी होती थी और PREGNANT LADIES को पैदल चलने से कोई दिक्कत ना हो, इसलिए मना किया जाता था कि वो घर रहकर आराम करें, जिसे अब लोगों ने बुरी आत्मा की कहानियों से जोड़ दिया है। ट्यूसडे और थर्सडे को बाल ना धोना। आपने अक्सर देखा होगा लेडीज़ ट्यूसडे और थर्सडे को बाल धोने से परहेज करती हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि इस दिन बाल धोने से बुरे वक्त की शुरुआत होती है। लेकिन आपको बता दें कि पुराने वक्त में लोगों के घरों में पानी स्टोर करके रखना पड़ता था। बाल धोने में पानी ज़्यादा खर्च होता था, इसलिए इन दो दिन पानी बचाने के लिए बाल नहीं धोए जाते थे, जिसे अब लोगों ने अन्धविश्वास की तरह देखना शुरू कर दिया है। मृत व्यक्ति के परिवार वालों के घर में श्राद्ध तक खाना नहीं पकाने का अन्धविश्वास। हमारे पूर्वजों ने यह भी एक नियम बनाया था कि घर में अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो परिवार वालों को खाना नहीं पकाना चाहिए। ये नियम इसलिए बनाया गया था क्योंकि मृत व्यक्ति के सभी परिजन शोक में डूबे होते हैं, जिससे उनको बहुत थकान होती है और खाना पकाने में बहुत मुश्किल आती है। लेकिन आज के दौर में भारतीयों ने इस नियम को अन्धविश्वास मान लिया और इसके पीछे एक काल्पनिक सोच रख दी कि अगर वो अंतिम संस्कार वाले दिन घर में खाना बनाएंगे तो मृतक की आत्मा को शांति ही नहीं मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और हाँ, कमेंट्स करके बताइएगा ज़रूर कि आप क्या सोचते हैं इन सब अन्धविश्वास के बारे में। So see you next time.